What's up everyone, welcome back to the channel. तो आज हम जो चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है हमारे सभी BCom students, BCom honours, BBA, Ca foundation, in fact जहां तक भी आप अकाउंटिंग पढ़ोगे तो Inventory Valuation जो कि सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट रहता है, इन्वेंट्री सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट रहता है हमारे करंट एसेट्स में, तो ये चैप्टर हमारे पार्ट ऑफ सिलेबस रहता ही है। तो आइए जल्दी से हमारी फाइनेंशियल अकाउंटिंग के एक ऐसे चैप्टर को समझते हैं जो कि काफी इजी है और आपके लिए स्कोरिंग होने वाला है। तो जल्दी से कॉपी पेन लेके आओ, सारे कॉन्सेप्ट्स कवर करेंगे और इस चैप्टर को समझते हुए चलेंगे। चलिए लेट्स बिगिन। तो चलो यार कॉपी पेन ले आए, शुरू करते हैं हम लोग Inventory Valuation के साथ। चैप्टर का नाम ना दो शब्दों से बना है, इन्वेंट्री और उसका वैल्यूएशन। तो इन्वेंट्री क्या होता है आप सबने पहले सुना हुआ है, हम लोग कई बार stock stock stock, opening stock, closing stock, मैं यहाँ पे शेयर्स की बात नहीं कर रहा, आजकल वही बहुत ट्रेंडिंग है। बट जो आपका, अ, किसी भी सामान को जब आप प्रोड्यूस करते हो किसी भी मैन्युफैक्चरिंग, अ, कंसर्न में, या कभी भी आप किसी बिजनेस की बुक्स बनाते हो, तो वहां पे स्टॉक की बहुत इंपॉर्टेंस होती है, क्योंकि जितना माल आपके पास है वही बिकने वाला है भाई, चाहे आपने खुद बनाया हो चाहे आपने खरीदा हो, बेचोगे उसको, तो उसका सही वैल्यूएशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसकी वैल्यू कैसे लगाई जाती है, कैसे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकलता है, ये काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है इस चैप्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। बिफोर स्टार्टिंग हम लोग कुछ बेसिक चीजें समझते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि चैप्टर जो है दो चीजों पर टिका है, इन्वेंट्री और उसका वैल्यूएशन। सबसे पहले इन्वेंट्री की तरफ चलते हैं। इन्वेंट्री आप जो पढ़ने वाले हो वो ए एस टू के अकॉर्डिंगली पढ़ने वाले हो, इंडियन ए एस सेकंड भी बोल सकते हो। ए एस टू रिवाइज्ड, जो रिवाइज स्टैंडर्ड है as per the new education policy, मैं सब कुछ उसी हिसाब से पढ़ाने वाला हूं। तो इन्वेंट्री क्या है हमारे पास? एक ऐसा एसेट, अब एसेट आप सब जानते हो क्या होता है हमारे पास, एक ऐसा asset owned by a business, जो एक बिजनेस के पास है, for the purpose of selling, जिसका पर्पस बेचना है। मतलब माल बिकेगा तभी तो पैसा कमाओगे, business is all about making profits, right? Losses भी हो सकते हैं बट पर्पस हमेशा प्रॉफिट कमाना है, माल बेचना तो पड़ेगा ना। अब एसेट्स में आपके पास कैटेगरीज होती हैं, नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स। तो करंट एसेट वाले सेगमेंट में इट इज द लार्जेस्ट, मतलब हमारे पास करंट एसेट्स में यूजुअली कैश होता है, बैंक बैलेंस होता है, हमारे पास डेटर होता है और साथ-साथ में इन्वेंट्री होता है। तो इन्वेंट्री हमारे पास लार्जेस्ट यूजुअली होता है किसी भी बिजनेस के लिए। क्या-क्या आता है? The inventory includes raw material. Raw material से मेरा मतलब कच्चा माल, जो भी आपने माल, अ, रॉ मटेरियल खरीदा है। सपोज मैं पेपर बनाता हूं तो मेरे लिए जो लकड़ी आएगी वो रॉ है, कच्चा माल है, raw material. Work in progress, W I P is work in progress. Work in progress means कि आप जो भी बनाना चाहते हो, सपोज आप पेपर बनाना चाहते हो, अब लकड़ी को आपने प्रोसेसिंग में लगा दिया और अभी वो in in between the process है, बीच में है, ना तो पेपर बना ना वो लकड़ी रहा, तो वो क्या हो गया, वर्क इन प्रोग्रेस हो गया। फिनिश गुड्स जब माल बन के तैयार हो जाता है, बिल्कुल रेडी रहता है, तो हमारे पास इन्वेंट्री के तीन पार्ट्स होते हैं, रॉ मटेरियल बिल्कुल कच्चा माल, वर्क इन प्रोग्रेस मतलब in between the process, and third one is finish goods, right. इसके बाद एक चीज और याद रखना, also includes the goods on consignment. Sir consignment, consignment भी एक डिफरेंट चैप्टर होता है। यूजुअली क्या है, अगर आपका माल किसी थर्ड पार्टी को आपने दिया हुआ है तो वो भी इसी का पार्ट बनता है आपकी इन्वेंट्री का। तो कंसाइनमेंट का मतलब आपका जो भी माल किसी थर्ड पार्टी के पास पड़ा हुआ है, यानी कोई और पार्टी आपका माल बेच रही है, तो वो वाला जो स्टॉक है वो भी आपका इन्वेंट्री का पार्ट रहता है। ठीक है जी, ये तो हो गया इन्वेंट्री क्या है सर, सारे नोट्स बना लिए, स्क्रीनशॉट लेके चलो, मदद करेंगे आपको बहुत ज्यादा। अब Inventory Valuation का क्या मतलब है सर? Inventory Valuation का मतलब यह है कि भाई मनी की टर्म्स में उसको एस्टिमेट करना, assigning monetary value to the goods in hand at the end of financial year. भाई यूजुअली हमारा तो फाइनेंशियल ईयर जिंदाबाद, 31 मार्च को खत्म, 1 अप्रैल को शुरू। यूजुअली जो आप स्टॉक वैल्यूएशन करते हो वो एंड में करते हो, एट द एंड। एंड का मतलब क्या है, 31 मार्च, ईयर एंड में हम लोग स्टॉक का वैल्यूएशन करते हैं। दूसरी चीज क्या होती है इसके अंदर याद रखना, आप जब भी इन्वेंट्री वैल्यू करते हो तो फिजिकल पोजेशन मैटर नहीं करता, इकोनॉमिक कंट्रोल मैटर करता है। सर पोजेशन और कंट्रोल से क्या मतलब है भाई? फॉर एग्जाम्पल आपने कोई माल खरीदा, बुक्स में एंट्री होनी चाहिए, माल आया है या नहीं आया है ये कंप्लीटली सेकेंडरी चीज है। कई बार ऐसा हो जाता है कि सपोज फॉर एग्जाम्पल 31 मार्च हमारा ईयर एंड है, 30 मार्च को मैंने माल खरीद लिया है, तो मेरे स्टॉक में तो आएगा ना वो, भले ही मेरे पास अभी फिजिकली ना आया हो, रास्ते में हो, इन ट्रांजिट हो, या 1 अप्रैल को आए, बट अगर एंट्री 30 तारीख की है, 30 मार्च की है, तो 30 मार्च को मेरी बुक्स में होना चाहिए। इसका मतलब जो इकोनॉमिक कंट्रोल है वो इंपॉर्टेंट है ज्यादा फिजिकल पोजेशन से। गुड्स फिजिकली आपके पास आए हैं या नहीं आए हैं मैटर करता है, बट ज्यादा मैटर क्या करता है, इकोनॉमिक कंट्रोल, आपकी वैल्यू जनरेट हो गई है या नहीं हो गई है। करेक्ट है जी। तीसरा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो इसमें आता है वो आता है the cost of goods sold. भाई साहब यही चीज आपको फाइंड करनी है, आप चाहे 11th में हो, चाहे आप 12th में हो, चाहे आप ग्रेजुएशन लेवल पे पहुंच गए हो, सीओजीएस आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमेशा आने वाला है कि भाई जो माल बेचा है उसका कॉस्ट कितना था, क्योंकि वहीं से तो प्रॉफिट पता चलेगा। प्रॉफिट कैसे निकालते हो? सेल्स माइनस सीओजीएस, जितने का माल बेचा माइनस उसका कॉस्ट। भाई सेल में से कॉस्ट हटा दो तो प्रॉफिट आ जाता है ना। एक आम आदमी की भाषा में तो यही होता है कि भाई माल कितने का खरीदा था कितने का बेचा है, दोनों को कंपेयर कर दो, क्या आएगा, प्रॉफिट आएगा। तो कैसे निकालते थे gross profit? Sales minus COGS। इस चैप्टर में सीओजीएस की बहुत अहमियत है। Cost of goods sold, opening inventory यानी जो आपके पास साल के शुरू में है, purchases obviously purchase minus purchase return, ठीक है, ये जो परचेज है ये नेट है। अब तो यार ग्रेजुएशन में उतना तुम्हें पता है। डायरेक्ट एक्सपेंसेस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस में वही भाई साहब क्लास इलेवेंथ याद कर लो, फैक्ट्री वाले, inward, manufacturing, production minus closing stock, correct हो गया। अब कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री में तीन चीजें आती हैं, वैसे ही इसकी जरूरत नहीं थी बट मैं तुम्हें पता है पढ़ाता हूं तो फिर दिल से पढ़ाता हूं। तो जब कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री कैलकुलेट करोगे तो कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री में तीन चीजें हमारे पास आने वाली हैं। परचेज कॉस्ट, जितने में माल खरीदा है, conversion cost, conversion cost usually जब आप उसको कन्वर्ट कर रहे हो, अ, फिनिश गुड्स में या रेडी कर रहे हो, जैसे जो मशीन यूज कर रहे हो उसका डेप्रिसिएशन वगैरह आ गया। अदर कॉस्ट, अगर कोई और खर्चा आया है हमारे पास पर्टिकुलर इन्वेंट्री से रिलेटेड तो वो यहाँ पे आ जाता है, करेक्ट है जी। तो ये हो गया हमारे पास गाइस थियरी पार्ट जो कंप्लीटली आपकी मदद करेगा अच्छा स्कोर करने में। छोटे क्वेश्चंस अगर आपसे पूछ रहे हैं जैसे फाउंडेशन वगैरह के एग्जाम्स में, तो वहां पे ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। चलिए सर अब चलते हैं और ज्ञान की बातों पे, और यहां से आपका कुछ और नेक्स्ट लेवल सेगमेंट शुरू हो जाता है इस चैप्टर का। रिकॉर्डिंग ऑफ इन्वेंट्री। भैया इन्वेंट्री को रिकॉर्ड करने के कितने मेथड्स हैं? भाई साहब दो मेथड्स हैं, पीरियोडिक इन्वेंट्री सिस्टम और परपीचुअल इन्वेंट्री सिस्टम। एक पीरियोडिक और परपीचुअल। अब मैं एक साइन लगाने वाला हूं जो आपका नजरिया बदल देगा। लो जी, ज्यादा महत्व किसका है, ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, क्या आपको सीखना है, क्या जीवन में काम आने वाला है, क्या चलने वाला है, प्रभु आप ही भगवान हो, यही सब कुछ है, ठीक है। पीरियोडिक इन्वेंट्री सिस्टम चलता है बट बहुत ही कम, ना के बराबर। पहले चला करता था बहुत ज्यादा भैया, आजकल सब एडवांस है, सब ये चलता है, ठीक है। देखो पीरियोडिक इन्वेंट्री सिस्टम क्या है, पीरियड के आधार पे, पीरियड का मतलब टाइम के आधार पे इन्वेंट्री को फिजिकली काउंट करना। अब भैया टेक्नोलॉजी के जमाने में क्या एक एक चीज गिनोगे, एक एक प्रोडक्ट, एक एक वैल्यू, एक एक आइटम गिनोगे? बट इसमें होता था, ठीक है। तो यहां पे क्या होता है, फिजिकल काउंटिंग होती थी, छोटे छोटे बिजनेस के लिए चलता था जहां पे ट्रांजैक्शंस कम होती थी। भाई इतनी ज्यादा ट्रांजैक्शन होगी तो कैसे गिनोगे भाई, राइट, ठीक है। और यहाँ पे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का डायरेक्ट फॉर्मूला चलता है, opening stock plus purchases minus closing stock, expenses expenses यहाँ हम नहीं लेते भाई, क्योंकि ये it is all about only and only and only quantity. Opening stock कितना था और कितना आया माइनस क्लोजिंग स्टॉक, करेक्ट है। अब इतने ज्यादा जब इतना इंपॉर्टेंट चीजें होंगी लिमिटेशन जब इतनी ज्यादा होंगी तो नई चीजें आ जाएंगी ना, तो हमारे पास ये आया। इसमें क्या होता है, इसमें इन्वेंट्री का वैल्यूएशन होता है आफ्टर एवरी ट्रांजैक्शन, मतलब हर ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होगी, यानी आपके पास ओपनिंग स्टॉक कितना था ये कंसिडर करा जाएगा, फिर अगर आपने माल खरीदा है परचेजेस वगैरह सब आ जाएंगी, फिर स्टॉक निकलेगा, बेचा है माइनस करोगे फिर वैल्यू निकलेगी, यानी हर ट्रांजैक्शन के बाद प्रॉपरली इन्वेंट्री का वैल्यूएशन होने वाला है भाई, ठीक है जी। स्टोर लेजर इज प्रिपेयर्ड, भाई साहब ये जो है ना स्टोर लेजर, यही तुम्हें बनाना है पूरे चैप्टर में। स्टोर लेजर इस चैप्टर की जान है, ये सीख लिया जिसने उसका इन्वेंट्री हो गया। स्टोर लेजर बनाना है आप लोगों को, याद रखो। अब मैं जितनी भी चीजें तुम्हें फर्दर सिखाऊंगा उसमें स्टोर लेजर ही सिखाने वाला हूं। स्टोर लेजर बनाना है और प्रॉपर अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स इसी मेथड में रखे जाते हैं। तो भैया पीरियोडिक ज्यादा बढ़िया या परपीचुअल? परपीचुअल की इज्जत है भाई, यही आप सीखने वाले हो, करेक्ट है जी। आओ सर, मेथड्स कितने होते हैं इन्वेंट्री वैल्यूएशन के? इन्वेंट्री वैल्यूएशन के जब आप मेथड पढ़ोगे, सबसे पहला स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन मेथड, जो कि अब बिल्कुल भी नहीं चलता है, चलता नहीं है, पार्ट ऑफ सिलेबस है तो करा रहा हूं। FIFO, FIFO होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। भाई जो पहले आया दुनिया में वो पहले जाएगा, ऐसा कोई नियम नहीं है, है ना भाई। भाई कोई कभी भी जा सकता है, बट गुड्स के केस में ऐसा होता है कि भाई जो माल पहले खरीदा पहले उसे बेचो, नहीं तो खराब होने का डर है, पुराना माल तो वो है ना। तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, पहले आएगा तो पहले जाएगा, first in first out. LIFO last in first out, ये उल्टा ही है भैया, जो सबसे बाद में खरीदा है पहले वो बेचो। बहुत इम्प्रैक्टिकल लगता है ना कि माल जो बाद में खरीदा पहले वो बेच रहा हूं, भाई पुराना पड़ा पड़ा खराब हो जाएगा, दिक्कत रहेगी या नहीं रहेगी? तो ये भी चलता नहीं है, इम्प्रैक्टिकल है, बट पार्ट ऑफ सिलेबस है तो पढ़ेंगे। तो FIFO first in first out, LIFO last in first out, weighted average method. Weighted average काफी प्रैक्टिकल मेथड है और काफी इंटरेस्टिंग है और एग्जाम में आने के चांसेस भी इसी के रहते हैं। तो सावधान इंडिया सवाल तो बाबूजी यही है, मार्क कर लो, ठीक है। अब सर जो हमारा एएस है, एएस सेकंड ऑब्वियसली याद रखना, एएस सेकंड वो कौन सा अलाउ करता है? तो एज पर एएस सेकंड आप लोगों के लिए जो रिकमेंडेबल है ईदर दिस और दिस, ठीक है, FIFO and the weighted average, ये दोनों बहुत ही इंप्रैक्टिकल है और आजकल चलते भी नहीं है। सिर्फ आपको सवाल जो पूछा जाएगा वो या तो इससे आने वाला है या इससे आने वाला है, इंप्रैक्टिकल चीजें थोड़ी ना पूछेंगे, ठीक है। आओ जी, अब फॉर्मेट ऑफ स्टोर लेजर्स और स्टोर लेजर कैसे बनता है, फॉर्मेट बनाओ, इसके बाद क्वेश्चन करते हैं। FIFO LIFO वेटेड एवरेज के चैप्टर खत्म हो गया, अभी खत्म। और क्या देखो, फॉर्मेट ऑफ स्टोर लेजर, सबसे पहले हमारी तिथि यानी कि डेट, उसके बाद तीन कॉलम बना लेना, receipts, issue and the balance. Receipts का मतलब जब माल आया है, बना, आपने खरीदा है। इशू मतलब दिस इज सेल्स, जितना बाहर चला गया, एंड द बैलेंस इज आपके पास कितना बचा है, ठीक है। अब ये जो हमारे पास इशू का quantity, rate and value, value कैसे निकलती है? Value basically quantity into rate, ठीक है भाई। सपोज दो हजार यूनिट है, दस रुपए का एक है, तो कितने के हो गए? बीस हजार रुपए के हो गए। समझ गए? ये आपका सीधा सीधा सा सिस्टम है। ये जो इशू होता है ना, जो इशू होता है, जो आप इसका अगर टोटल कर दो तो ये हमारे पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड होता है। ये हमारे पास क्या होता है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। और जो बैलेंस आपके पास लास्ट में बचेगा, यहां पे जो लास्ट में बैलेंस बचेगा, this is the value of closing stock. ये किसका वैल्यू होता है? क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू होता है। तो कैसे बनाना है? Date, receipts, issue, balance, quantity, rate और वैल्यू। इसका जो लास्ट में बैलेंस बचेगा वही क्लोजिंग स्टॉक है। इसी पे दुनिया चल रही है, यही आपको निकालने को बोलेगा हर क्वेश्चन में। इसका टोटल कर दोगे तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगा। और बहुत सारी इंपॉर्टेंट और अच्छी अच्छी चीजें हैं जो मैं आपको बताने वाला हूं इसी में, अब जब हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो I hope आप लोग को यहां तक चीजें क्लियर हुई होंगी। अगर क्लियर है तो वीडियो पॉज करके एक बार लाइक कर देना और कमेंट्स में मुझे बता देना कि मस्त समझ में आ गया। अब हम आगे चलते हैं और कुछ इसके क्वेश्चंस करते हैं। तो चलो यार, अब हमारे सामने एक क्वेश्चन आ गया है और इस क्वेश्चन के आधार पे हम सीखने वाले हैं क्या। Following are the details of raw material procured and sold by a manufacturing entity. एक मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी है, जनवरी में उसने कुछ सामान खरीदा है, मतलब रॉ मटेरियल कुछ खरीदा है और कुछ इशू करा है यानी बेचा है, procured and sold. Calculate the stock, closing stock निकालना है हमें thirty first January two thousand twenty two using FIFO. FIFO का मतलब आप समझ जाओ, FIFO का मतलब first in first out. First in first out basis पे हमें क्लोजिंग स्टॉक निकालना है और ये सारी हमें ट्रांजैक्शंस दी हुई हैं, these are the transactions. तो जब भी हमें ऐसा काम करना होता है तो हमें क्या बनाना होगा, हमें बनाना होगा स्टोर लेजर, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं, हम बनाने वाले हैं सर एक स्टोर लेजर, और स्टोर लेजर हम बनाने वाले हैं FIFO से। स्टोर लेजर हम बनाएंगे FIFO से, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए सबसे पहले सर, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आपको चाहिए तीन वैल्यूज या तीन कॉलम्स, जिसमें कि सबसे बड़ा जो कॉलम है, तीनों इक्वल हैं लेकिन डेट का कॉलम सबसे छोटा है। सबसे पहले डेट, फिर यहाँ पे ले लेते हैं हम रिसिप्ट्स, भाई जब आया होगा माल, ठीक है। दूसरा हम लोग ले लेते हैं इशू, और तीसरा हम लोग ले लेते हैं बैलेंस।
सही है जी, रिसिप्ट्स, इशू एंड बैलेंस। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसे और डिवीजन करना है। डिवीजन में रिसिप्ट्स में भी दो कॉलम बनाओ, क्वांटिटी, रेट और वैल्यू। वैल्यू का मतलब क्वांटिटी इंटू रेट, ठीक है। ये रेट जो है ये भी अमाउंट में है, जो वैल्यू है ये भी अमाउंट में है। सिमिलरली यहाँ पे भी क्वांटिटी, रेट, वैल्यू। सिमिलरली यहाँ पे भी क्वांटिटी, रेट और वैल्यू, ठीक है जी, परफेक्ट हो गया। तो सबसे पहले receipts, issue and then balance using the FIFO method. FIFO का मतलब जो पहले आएगा वो पहले जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। सर क्या कोई ओपनिंग स्टॉक है? Calculate the stock on thirty first March. हमारे पास फर्स्ट जनवरी पे there is opening stock that is nil. इसका मतलब ओपनिंग स्टॉक तो नहीं है, तो दिस इज डन, ये हमारा हो गया। सेकेंड जनवरी को, सेकेंड जनवरी को सौ यूनिट खरीदी है पंद्रह रुपए के हिसाब से। सौ यूनिट खरीदी हैं पंद्रह रुपए के हिसाब से। तो हम क्या लिखने वाले हैं, हम यहाँ पे लिखने वाले हैं सेकेंड जनवरी हंड्रेड यूनिट्स खरीदी हैं। खरीदी हैं तो रिसिप्ट में आएगा ना, गुड्स आए हैं, ठीक है। हंड्रेड यूनिट्स खरीदी हैं और, अ, कितने के हिसाब से खरीदी थी भैया, पंद्रह रुपए के हिसाब से सौ यूनिट्स खरीदी थी पंद्रह रुपए के हिसाब से। तो पंद्रह इंटू सौ, पंद्रह सौ ही आ जाएगा, इधर कुछ नहीं आएगा। तो बैलेंस में आपके पास सौ ही यूनिट बचेंगी पंद्रह रुपए के हिसाब से और पंद्रह सौ की वैल्यू हो जाएगी। सिंपल, कुछ नहीं करना, बहुत सिंपली आप ये काम कर सकते हो। ठीक हो गया। यहाँ पे आपका ये पहला जो, अ, लाइन है ये समाप्त हो गया। अब क्या होता है सर सेकंड, फिर क्या हो रहा है, फिर फोर्टीन को, फोर्टीन को हमने पचास यूनिट इशू कर दिए, फोर्टीन को पचास यूनिट इशू कर दिए। सर रेट तो दिया नहीं हुआ। फोर्टीन्थ को, फोर्टीन्थ जनवरी को पचास यूनिट इशू कर दिए। इशू करे सर पचास यूनिट, रेट नहीं दिया क्योंकि but first in first out है, तो जो पहले आया वो पहले जाएगा, तो इसी में से जाएगा, बस एक ही क्वांटिटी है हमारे पास फिफ्टीन के हिसाब से। तो फिफ्टी इंटू फिफ्टीन आपके पास हो जाएगा सेवन फिफ्टी, करेक्ट। तो अब क्या होगा सर, बैलेंस क्या बचा, सौ थे, सौ में से पचास चले गए तो पचास बचे, ठीक है। रेट वही सेम है फिफ्टीन के हिसाब से, और फिफ्टीन टू फिफ्टीन सेवन फिफ्टी, या तो आप ऐसे निकाल सकते हो या पंद्रह सौ माइनस सात सौ पचास कर लो, एक ही बात है, ये आपका बैलेंस आ गया। क्लियर हो गया जी, परफेक्ट हो गया। तो ये आपके पास पर्टिकुलर दो ट्रांजैक्शन के बाद ये आपका बैलेंस आ गया, करेक्ट है। तीसरी ट्रांजैक्शन पे चलते हैं। सर तीसरी ट्रांजैक्शन क्या है? थर्ड ट्रांजैक्शन है एटीन्थ जनवरी पे परचेज्ड दो सौ यूनिट बीस रुपए के हिसाब से, दो सौ यूनिट और खरीदी बीस रुपए पर यूनिट के हिसाब से, ठीक है। एटीन्थ जनवरी पे एटीन्थ जनवरी पे 200 यूनिट खरीदी हैं 20 रुपए के हिसाब से, 200 और 20, क्लियर है जी। 200 यूनिट 20 रुपए के हिसाब से, तो 2 इंटू टू हमारे पास हो गया 4, 4000 रुपए का माल हो गया, क्लियर। अब इशू तो कुछ नहीं करा। अब पहले से आपके पास क्या था, 50, 15, 750 और 200 यूनिट और आ गई। 200 यूनिट ये हैं आपके पास 20 रुपए के हिसाब से 4000 रुपए की। तो ये आपका थर्ड ट्रांजैक्शन के बाद बैलेंस बचेगा। सर ये दोनों अलग-अलग ही लिखनी होगी? हाँ जी ऑब्वियसली, क्योंकि जो रेट है ना वो अलग-अलग है। अब एक रेट होता तो मैं ऐड कर देता, बट क्योंकि अलग-अलग रेट है तो ऐसे करके आपको लिखना होगा। प्लस ये है कि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट है तो डेट्स का मामला रहेगा, तो पहले जो है वही करना है आपको, अलग-अलग ही लिखनी होगी। 20 तारीख को क्या है, इशूड 100 यूनिट्स, 20 तारीख को 100 यूनिट्स इशू कर दी गई हैं। 20 जनवरी पे 100 यूनिट्स इशू कर दी गई हैं। अब यहां ध्यान दो जरा, 100 यूनिट्स जो इशू करी गई हैं तो सर हम लोग कैसे करें, 50 इसमें से करनी पड़ेगी क्योंकि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट है ना, FIFO है। तो यहाँ पे अगर 100 यूनिट्स इशू करी गई हैं तो आपको याद रखना है कि पहले ये वाली जाएंगी, ये वाली, तो 50 यूनिट तो 15 रुपए के हिसाब से जाएंगी, 750 की ये खत्म हो गई, और 50 इसमें से जाएगी, 50 इसमें से जाएगी 20 रुपए के हिसाब से 1000 की। तो जो अब आपके पास बैलेंस बचेगा, ये तो खत्म है, ये खत्म, कौन सा बचा, इसमें से बचेगा, 200 में से 50 चली गई, तो बैलेंस बचेगा आपके पास 150 यूनिट 20 रुपए के हिसाब से 3000 रुपए की। ये तो कंप्लीटली खत्म हो गई, एग्जॉस्ट हो गई। 200 में से 50 गई तो 150 बची, 20 का रेट तो सेम चल रहा है, 4000 में से 1000 चला गया तो 3000 बचा। This is the beauty of FIFO, पहले आया पहले गया, करेक्ट। चलो दिस इज सॉर्टेड, ये हो गया। अब क्या है सर हमारे पास, 20 जनवरी डन, 25 ऑफ जनवरी, 25 ऑफ जनवरी को फिर बेच दिए 100 यूनिट्स, 100 यूनिट्स फिर बेच दिए 25 जनवरी को ही, 100 यूनिट्स 25 जनवरी को 100 यूनिट्स दिए, एक ही बचा है क्वांटिटी 20 रुपए वाला, 20 इंटू हंड्रेड दो हज़ार, करेक्ट। 150 में से 100 गया तो बस अब 50 बचा, 20 रुपए के हिसाब से 3000 में से 2000 गया तो 1000 रुपए का सामान आपके पास बचा है। आ गया ना समझ में? मुझे पूरी उम्मीद है आपको FIFO एकदम क्लियर हो गया होगा और कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपको आ गई होगी Inventory Valuation में अभी तक करना क्या है। फिर हमने 150 यूनिट खरीदी है 26 जनवरी पे 25 रुपए के हिसाब से, 150 यूनिट और 25 रुपए के हिसाब से, ओके।
26 जनवरी को डेढ़ सौ यूनिट्स खरीदी हैं पच्चीस रुपए के हिसाब से, तो थ्री सेवन फाइव जीरो आ जाएगा यहाँ पे। डेढ़ सौ यूनिट खरीद ली पच्चीस के हिसाब से, थ्री सेवन फाइव जीरो। अब पहले से आपके पास पचास यूनिट पड़ी हैं बीस रुपए वाली, हज़ार ही हो गया, और डेढ़ सौ और हो गई आपके पास वन फिफ्टी ट्वेंटी फाइव के हिसाब से थ्री सेवन फाइव जीरो सॉर्टेड। बस ऑलमोस्ट हमारा काम होने वाला है, हमारा फर्स्ट इन फर्स्ट आउट से क्लोजिंग स्टॉक आने वाला है। बस लास्ट ट्रांजैक्शन बची है, वो क्या है? Last transaction is on twenty eighth January, hundred units दे दिए हैं। अट्ठाईस जनवरी को हंड्रेड यूनिट्स दे दी गई हैं, तो ट्वेंटी एट्थ जनवरी को हंड्रेड यूनिट्स बेची गई हैं। सर हंड्रेड यूनिट्स बेची गई, बट मेरे पास तो दो स्टॉक है, एक फिफ्टी वाला एक वन फिफ्टी वाला, तो पहले फिफ्टी वाला बिकेगा, है ना। पहले कौन सा बिकने वाला है? फिफ्टी वाला। पहले तो ये खत्म होगा, पचास यूनिट ये, पचास अगले वाली, इंटू ट्वेंटी थाउजेंड का सामान ये खत्म हो गया, इंटू ट्वेंटी फाइव, इसमें से यही होने वाला है, पचास इंटू पच्चीस, तो हमारे पास आ जाएगा वन टू फाइव जीरो। ठीक हो गया। अब क्या हुआ सर, जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक है वो देखो कितना इजी निकलेगा। हमारे पास ये तो खत्म, ये तो सारी चली गई, डेढ़ सौ में से पचास गई तो कितनी बची? सौ यूनिट्स बची। ट्वेंटी फाइव का एक है तो ट्वेंटी फाइव इंटू हंड्रेड पच्चीस सौ। ये पच्चीस सौ is nothing but the value of your closing stock. यही आपका क्लोजिंग स्टॉक है, समझ रहे हो। और यही हमें कैलकुलेट करना था कि sir what is the value of closing stock using FIFO. तो देखो इस तरीके से इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक ही जगह पे। दिस इज हाउ आप इन्वेंट्री वैल्यूएशन करते हो using first in first out method. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अब हम चलते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लो, नोट करो, मैं आता हूं एक और क्वेश्चन नोट करके और आप लोगों को कराता हूं last in first out, that is LIFO. अब ये क्वेश्चन आ गया and this question is very important. क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसके अंदर ना दो तीन नई चीजें हैं। एक तो मेथड ही चेंज हो गया। क्या होना है? Calculate the value of stock and GP, यानी आपको स्टॉक भी निकालना है, जीपी भी निकालना है, यूजिंग, यूजिंग मैं यहां पे लिख रहा हूं LIFO, last in first out. तो होने क्या वाला है, डिटेल्स दी हुई है एक मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न की जनवरी की, और आपको वापस से स्टॉक को वैल्यू करना है। एक तो क्लोजिंग स्टॉक निकालना है, दूसरा जीपी निकालना है। सर जीपी भी यस, और, अ, LIFO यूज करना है। चलो फिर शुरू करते हैं, बनाते हैं हमारा लेजर। इसको उधर करते हैं, थोड़ा सा हेडिंग डालते हैं हम लोग सबसे पहले फटाफट से स्टोर लेजर, और कौन सा मेथड यूज करने वाले हो इस बार? LIFO. LIFO का मतलब होता है guys last in first out. Last in first out का मतलब जो बाद में आया है ना पहले वो बाहर जाएगा, जो स्टॉक बाद में खरीदा पहले वो बिकेगा, ठीक है। चलो जी, तीन कॉलम्स हमारे पास, balance, issue, receipts, date, date, receipts, issue, balance, quantity, rate, value, QRV, quantity, rate, value, ये अमाउंट में होगा, ये भी अमाउंट में होगा। क्वांटिटी ऑब्वियसली यूनिट्स में होती है तो उस पर आपको अमाउंट लगाने की ज़रूरत नहीं है। क्वांटिटी, रेट एंड वैल्यू, और वापस से हमारे पास क्वांटिटी, रेट और वैल्यू, ठीक है जी। चलो शुरू करने वाले हैं हम लोग हमारा नया खेल, रेट, वैल्यू, लेकिन इस बार याद रखेंगे LIFO, the last in first out, जो बाद में आया पहले वो बिकेगा। यही गेम चेंजर है, यही चीजें बदलने वाली हैं यहाँ पे। देखो सबसे पहले फर्स्ट जनवरी को इस बार हमारे पास ओपनिंग स्टॉक है। फर्स्ट जनवरी पे 200 यूनिट पंद्रह रुपए के हिसाब से, ठीक है जी। फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट जनवरी पे हमारे पास 200 यूनिट हैं पंद्रह रुपए के हिसाब से, इसका मतलब तीन हज़ार रुपए का माल आपके पास पहले से है। लो सर, 200 यूनिट पंद्रह रुपए के हिसाब से तीन हज़ार रुपए का माल पहले से आ गया। ओके जी, ओपनिंग स्टॉक लिखना चाहो तो यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक लिख सकते हो, अदरवाइज आप डायरेक्टली फर्स्ट जनवरी पे इस तरीके से शुरुआत कर सकते हो। अब क्या आ रहा है हमारे पास, एट्थ जनवरी को हमने खरीदे 300 यूनिट दस रुपए के हिसाब से। एट्थ जनवरी को, एट्थ जनवरी को हमने खरीदे हैं 300 यूनिट दस रुपए के हिसाब से, तीन हजार का माल हो गया, ठीक है जी। 300 यूनिट दस रुपए के हिसाब से तीन हजार का माल हो गया आपके पास। तो गाइज आपके पास 200 तो पहले से था, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लाइन भी खींच दूं एक, तो 200 तो मेरे पास पहले से था 15 के हिसाब से 3000, और मैंने 300 यूनिट और खरीद लिए दस रुपए के हिसाब से, 3000 ये मेरे पास और हो गए, ठीक है जी, परफेक्ट है। ओके सर, डन। इस 200 को भी यहीं लिख देता हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। 200 यूनिट पंद्रह रुपए के हिसाब से, 200 यूनिट पंद्रह रुपए के हिसाब से तीन हजार के हो गए ना, ठीक है। तो 200 यूनिट पहले से ये थे, ओपनिंग स्टॉक लिखना हुआ यहाँ ओपनिंग स्टॉक लिख देना, और 300 आपने और खरीद लिए तो आपके पास टोटल अब ये हो गया। Done done sir, done sir, done sir, done sir. अब क्या हो रहा है, सोल्ड यानी कि बेचे, 14 तारीख को बेचे 150 यूनिट 18 रुपए के हिसाब से। सर ये 18 रुपीज पर यूनिट क्यों दे दिया हमें सर, ये पर्टिकुलर सेल का अमाउंट क्यों दे दिया? बेटा हमेशा याद रखना कि जो सेल का अमाउंट दिया है ना वो आपका इसमें कहीं यूज नहीं होने वाला, इसमें कहीं भी यूज नहीं होगा, इसमें सिर्फ क्वांटिटी यूज होगी और वही प्राइस यूज होगा जिस पे आपने खरीदा है। यहाँ पे इन्वेंट्री की वैल्यू कर रहे हो, यहाँ आप सेल्स नहीं निकाल रहे। सर ये कहाँ यूज होगा, ये जीपी के लिए यूज होगा, ये जीपी में यूज होगा। अभी यहाँ पे इसका कोई भी यूज नहीं है तो घबराना मत इसको देख के। अगर सेल के साथ ये अट्ठारह रुपए, बाईस रुपए, तीस रुपए दिए है ना, इसको इग्नोर करना है आपको फॉर नाउ, अभी के लिए इग्नोर करना है, कोई काम नहीं है। आपने यहाँ पे डेढ़ सौ यूनिट बेची है, बस डेढ़ सौ यूनिट बेची हैं। ओके सर, फोर्टीन्थ जनवरी पे हमने डेढ़ सौ यूनिट बेची हैं। अब यहाँ पे ध्यान दो प्लीज, यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे LIFO है, लास्ट इन फर्स्ट आउट, जो बाद में आया है उसमें से बिकेगा, तो ये इस वाले लॉट में से बिकेगा। डेढ़ सौ इंटू दस, पंद्रह सौ, तो मेरे पास क्या बचेगा, पहले वही वाला लॉट लिखना, दो सौ वाला पुराना लॉट एज इट इज है, और इसमें से तीन सौ में से डेढ़ सौ बिकी तो डेढ़ सौ बचा, दस रुपए के हिसाब से पंद्रह सौ। देखो ऐसे शो होगा, देख रहे हो, पहले जो पहले आया था वो पहले बिका था, अब जो बाद में आया उसमें से बिकेगा सामान पहले। यही चीज है जो वहां पे नंबर कटवा देती है अगर क्वेश्चन आ गया, ध्यान से करना, ठीक है जी। सेल हो गया, अब क्या करना है, वापस से फिर खरीद लिया अट्ठारह तारीख को दो सौ यूनिट बीस रुपए के हिसाब से, दो सौ यूनिट बीस रुपए के हिसाब से, एटीन्थ जनवरी पे दो सौ यूनिट बीस रुपए के हिसाब से, तो दो सौ इंटू बीस, चार हजार का माल और खरीद लिया आपने, दो सौ पहले से, डेढ़ सौ उसके बाद, और दो सौ यूनिट आपने और खरीद लिए। ये पंद्रह और दस, और अभी खरीदे बीस रुपए के हिसाब से, भाई अलग अलग क्वांटिटी अलग अलग रेट्स पे चल रही है, तो तीन हज़ार, पंद्रह सौ और चार हज़ार, ये आपका एटीन्थ जनवरी का काम हो गया, ठीक है सर। तीन लॉट्स हो गए अब आपके पास, ठीक है जी। अब क्या हुआ है, अब हमने हंड्रेड यूनिट सेल करे हैं, किस रेट से उससे फर्क नहीं पड़ता मुझे, सौ यूनिट बेचे हैं मैंने, ओके सर फर्क क्यों नहीं पड़ता, क्योंकि हम यहाँ पे ना कॉस्ट पे करते हैं सब कुछ, ठीक है। सौ यूनिट बेचे हैं बीस तारीख को, बीस तारीख को सौ यूनिट बेचे हैं, तो सौ यूनिट कौन से लॉट में से बिकेंगे, सबसे लास्ट वाले में से, इस वाले में से। सौ इंटू बीस, दो हजार के हो गए। ये वाला लॉट पूरा का पूरा पड़ा है ऐसे का ऐसा, एज इट इज, इसमें से कुछ नहीं बिका अभी तक। सेकंड वाला लॉट भी एज इट इज पड़ा है, और इस 200 में से 100 बिक गए रिसेंटली, तो 100 बचे। मेन जो पॉइंट है वो याद रखना, लास्ट वाले लॉट में से माइनस करना है अपने वैल्यू को, ये बात याद रखेंगे। ओके, सोल्ड हो गए जी। फिर खरीद लिए 70 यूनिट आठ रुपए के हिसाब से, 70 यूनिट्स आठ रुपए के हिसाब से, तो ट्वेंटी एट्थ पे तो लाइन खींचनी पड़ेगी। हमने खरीदे हैं, कितने खरीदे थे? 70 units eight rupees per unit, 70 units eight rupees per units, 70 units eight rupees per unit के हिसाब से seven into eight fifty six, five sixty के आपने और खरीद लिया 28 तारीख को, if I am not wrong, yes 28 January, twenty eighth of January को ये परचेज करा। इशू में कुछ नहीं आएगा। सर अब चार लॉट हो गए हमारे पास, यस, एक लॉट 200 वाला, एक 150 वाला, एक 100 वाला, 15 10 20, 3000, 1500, 2000, लास्ट लॉट एक और आ गया, 70 into eight that is five sixty, और ये भी काम आपके पास डन हो गया। ठीक है जी, चार लॉट हो गए आपके पास। ओके सर, सोल्ड 180 यूनिट्स, हमने 180 यूनिट्स बेच दिए 30 रुपए पर यूनिट के हिसाब से, 180 यूनिट्स बेचे हैं। ओके, 180 यूनिट बेचे हैं 31 जनवरी पे। 180 यूनिट जब बिकेंगे तो सबसे पहले 70 यहां से जाएंगे, लास्ट लॉट से जाएगा, है ना, तो 70 तो यहां से जाएंगे। टोटल कितने बेचे हैं? 180। कहाँ लिखूं इसको, यहां लिख लेता हूँ। 180 यूनिट्स बेचे हैं, 70 तो लास्ट लॉट में से गए, 70 इंटू एट फाइव सिक्सटी का तो माल ये गया, तो ये लॉट तो खत्म। 100 जाएंगे यहां से, क्योंकि अभी भी कितने चाहिए थे मुझे, 110 चाहिए थे। 100 जाएंगे दूसरे लॉट में से, 100 इंटू ट्वेंटी, दो हजार का माल ये गया, 100 दूसरे लॉट में से चले गए। अब बचे 10, 10 जाएंगे इस तीसरे वाले लॉट में से, 10 इंटू टेन, दस ही बचे थे ना, वो 100 रुपए के हिसाब से चले जाएंगे। तो अब जो बैलेंस बचेगा आपका, ये लॉट भी खत्म, ये भी खत्म, इसमें से 10 चले गए, इसमें 10 चले गए, तो आपके पास यहाँ बचेगा 140। पहले तो पुराने वाला ही लिखना पड़ेगा, ये पूरा का पूरा 215 के हिसाब से 3000 रुपये तो ये बचे, और इसमें से बचे 140, 140 10 के हिसाब से 1400 ये बचा। तो आपके पास जो क्लोजिंग स्टॉक आ रहा है, the value of closing stock, इसके बाद आप इस सबका टोटल लगा देना, पिछले वाले में मैंने टोटल नहीं करा था, आप टोटल कर देना, यहाँ पे जो भी टोटल आएगा इन सबका टोटल लगा देना, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है, यहाँ पे ये आ गया, देखो this is the value of closing stock. Closing stock कितना आ गया, 4400 रुपए का क्लोजिंग स्टॉक है।
चार हजार चार सौ रुपये का क्लोजिंग स्टॉक है। और जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है, C O G S, the cost of goods sold के लिए आपको पूरी टेबल छोटा कर रहा हूं मैं, इस सब का सम करना पड़ेगा, है ना। जो आपने इशू करा, जो माल बेचा, उस सब का सम करना पड़ेगा। आओ शुरू करते हैं। पंद्रह सौ प्लस दो हज़ार प्लस पाँच सौ साठ प्लस दो हज़ार प्लस सौ, six one six zero, six one six zero, ये आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड होता है। जो हमने माल बेचा उसका cost of goods sold six one six zero. इसका स्क्रीनशॉट लो पहले तो। अब चलते हैं भाई इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट पे जो कि नया है, वो क्या है, कैलकुलेट जीपी। सर जीपी के लिए क्या करना पड़ेगा? जीपी के लिए आपको करना पड़ेगा sales minus cost of goods sold, correct है? Sales minus COGS, COGS तो मुझे यहां से मिल गया six one six zero, six one six zero. Sir अब सेल्स कहां से लाऊं? अब ये यूज होगा आपका, ये जो सेल प्राइस दिया था ना वो यहां यूज होगा। डेढ़ सौ यूनिट अट्ठारह का एक, सौ यूनिट बाईस का एक और एक सौ अस्सी यूनिट तीस का एक। डेढ़ सौ इंटू अट्ठारह, one fifty into eighteen, one fifty into eighteen, सत्ताईस सौ का तो ये हो गया, करेक्ट है। हंड्रेड इंटू ट्वेंटी टू, बाईस सौ का ये हो गया, और one eighty into thirty, one eighty into thirty, fifty four hundred का ये हो गया। टोटल अगर आप करो सत्ताईस सौ, बाईस सौ और चौवन सौ, one zero three double zero, one zero three double zero minus six one six zero, four one four zero is your gross profit. तो अगर ग्रॉस प्रॉफिट निकालना होगा ना तो आपका सेल्स का वैल्यू दिया होगा, सीओजीएस आप, आ, टेबल लेजर के मदद से निकाल सकते हो, जो हमारे पास यहाँ पे हमने ये स्टोर्स लेजर बनाया है, इसकी मदद से निकाल सकते हो। बस ये लास्ट इन फर्स्ट आउट में किस तरीके से करना है ये पता होना चाहिए, ठीक है। और जीपी इस तरीके से निकल जाएगा। बस हमने क्या क्या करा, हमने आज, अ, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट पढ़ा, थियरी सारी कवर कर दी, last in first out cover कर दिया। अगली क्लास में मैं आपको इसका वेटेड एवरेज कराऊंगा और कुछ छुटर पुटर चीजें और बची हैं इसके अंदर वो कराऊंगा और चैप्टर समाप्त। तो दो पार्ट में आपका Inventory Valuation खत्म हो जाएगा और मुझे पूरी उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आया होगा और समझ में भी आ गया होगा बहुत अच्छे तरीके से। अब जितनी भी तुम बुक्स, अ, आपके पास है, क्योंकि यार अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में अलग-अलग बुक्स लगती हैं, अपनी बुक खोलो, FIFO LIFO के सारे क्वेश्चंस कर डालो, आपके हो जाएंगे। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं और चैप्टर को करेंगे क्लोज। तब तक अच्छे से पढ़ते रहो, सभी फ्रेंड्स तक शेयर कर देना जैसे इलेवन ट्वेल्थ में करते थे, और कुछ अच्छा लगे तो कमेंट कर देना, अच्छा ना लगे तो भी कर देना, मैं अगली वीडियोस में इंप्रूव कर दूंगा। Thank you so much everyone.